नमस्कार। Kahani Gold में aaj suniye मृदुला गर्ग जी की लिखी कहानी, अगर यों होता। तुम दस साल पहले कहाँ थी? जिम ने कॉफ़ी में चम्मच चलाते चलाते पूछा। 1960 में दिल्ली बीए में पढ़ रही थी। क्यों? मधुर ने प्याला नीचे रखकर उत्तर दिया और उसकी ओर देखने लगी। 1960 में मैं पहले पहल हिंदुस्तान आया, दिल्ली भी गया था। तो? तुम मुझे तब मिली होती तो हमारा विवाह हो गया होता। क्या बेकार बात करते हो? बेकार बिल्कुल नहीं है, सच कहता हूँ। आठ दस साल पहले तुम मुझे मिलती तो दुनिया की कोई ताकत हमें अलग नहीं कर सकती थी। क्या रद्दी कहानीकारों की तरह बोलते हो? चलो रद्दी सही, पर क्या करूँ? इस वक्त मेरी भावनाएं कहानी की तरह हो रही हैं। वह हंस पड़ा। तुमने रविंद्रनाथ ठाकुर की वह कविता पढ़ी है? फेयरवेल माय फ्रेंड। मधुर ने शायद बात बदलने के ख्याल से कहा। फेयरवेल माय फ्रेंड, जिम ने कुछ सोचकर कहा। बंगला में शिशिर कविता नाम है ना उसका? पढ़ी है बंगला में। बंगला में? तुम क्या बंगला जानते हो? मधुर ने आश्चर्य के साथ कहा। अब तक उनकी बातचीत अंग्रेजी में हो रही थी। खूब अच्छी तरह, दस साल से बंगाल में जो रहा हूँ। मुझे सुनाओगे? मैंने अंग्रेजी अनुवाद ही पढ़ा है। कुछ सोचकर वह अपनी बात पर हंस पड़ी। कितनी मज़ेदार बात है, तुमने अंग्रेज होकर बंगला में पढ़ी है, मैंने अंग्रेजी में। हिंदी के अलावा अपने देश की कोई भाषा सीखी ही नहीं। चमत्कार! अंग्रेज से शादी करने पर तुम्हारे घर वाले नाराज नहीं होते? फिर बेकार की बात। बोलो भी। होते, बहुत नाराज होते। तो तुम क्या करती? अपने घर वालों से डरती हो? मैं भला क्यों डरूंगी? मैं जिससे प्यार करती उससे विवाह भी करती। मैं किसी से नहीं डरती वरती। तब ठीक है, मैं तुम्हें हनीमून के लिए हांगकांग ले जाता। हांगकांग क्यों? बढ़िया जगह है, गई हो कभी? नहीं। एक महीना वहां रहते, छुट्टी मनाते, फिर फिर कुछ काम धाम करना पड़ता। तुम्हारा घर कहाँ है? माँ बाप कनाडा में रहते हैं आजकल। पहले इंग्लैंड में थे, मैं ऑक्सफोर्ड में पढ़ता था और रहता हूँ कलकत्ते में पिछले दस साल से। तुम्हें मैं पूरे संसार की सैर कराता। मुझे घुमक्कड़पन की सनक है, तुम्हें पसंद है ना? हाँ। कहाँ कहाँ जाना चाहती हो? Japan, Rome, Paris. बहुत खूब। चीन, ग्रीस, इजिप्ट और इस्तांबुल और और इंग्लैंड है। छोटा सा आइलैंड पर बहुत सौंदर्य है वहाँ, बहुरंगा सौंदर्य। इतनी छोटी जगह में इतना सौंदर्य मैंने और कहीं नहीं देखा। भारत में सब कुछ विशाल है, दूरियां अधिक हैं तो ऊंचाइयां भी। स्त्रियां अधिक सुंदर हैं और अधिक भावुक भी। उसने कुछ हंसी के स्वर में कहा, फिर बोला, कभी हिंदुस्तान से बाहर गई हो?
नहीं, पर मेरे पति अगले साल अमेरिका जाने को कह रहे हैं। और यूरोप? वहां भी घूमते घामते। ठीक है, तुम्हारे साथ मेरी डेट पक्की। पेरिस में दस जनवरी को चार बजे, बॉय में। मधुर जोर से हंसने वाली थी कि उसके मुंह का भाव देख रुक गई। वह एक टक उसकी ओर देख रहा था। भूरी आंखें कुछ नम थी, साथ ही शैतानी से चमक रही थी। क्लियोपेट्रा, उसने कहा, तुम क्लियोपेट्रा की तरह हो। उम्र और जानकारी से तुम्हारी ताजगी और विलक्षणता में कोई अंतर नहीं पड़ता। फिर कुछ रुककर बोला, हमारे बच्चे कितने सुंदर होते। पूरब और पश्चिम का अतुलनीय अद्भुत मिलन। एक लड़की एकदम कमाल की होती वह। धत, उसने कहा। धत क्या, जानती हो तुम कितनी सुंदर हो। तुम्हारे बाल, तुम्हारे हाथ, मेरे घर के लोग तुम्हें देखते ही मुग्ध हो जाते। और जब तुम्हारे घर के लोग देखते हम एक दूसरे से कितना प्यार करते हैं तो वे भी नाराज नहीं रहते। मैंने तुमसे कहा है क्या कि मैं तुमसे प्यार करती या तुमसे विवाह कर लेती? कहा नहीं तो क्या हुआ, अब करती हो तब क्यों नहीं करती? अब करती हूँ, किसने कहा? मैं जानता हूँ और तुम भी जानती हो, हम जीवन में पहली बार प्यार कर रहे हैं, असली प्यार। क्या बकवास है, हम दोनों विवाहित हैं, मैं अपने पति से प्यार करती हूँ और खूब सुखी हूँ। तो मैं अपनी पत्नी से प्यार नहीं करता क्या, या तुम्हारा ख्याल है नहीं करता? मेरा ऐसा ख्याल क्यों होता? हम दोनों विवाहित हैं, हमारे बच्चे हैं, हम सुखी हैं, फिर बेकार की बातें क्यों करते हो? हम लोग एक पार्टी में मिले और अब इस नाटक में भाग ले रहे हैं। महीना पंद्रह दिन मिलने से क्या प्यार हो जाता है? हो जाता है या नहीं मैं नहीं जानता, पर हो गया है। शायद हम पिछले जन्म में मिले हों। मैं अब तक पुनर्जन्म में विश्वास नहीं करता था, अब करने लगा हूँ। अजीब चीज है जीवन भी। पहले तुम मुझे मिली होती तो मुझसे बच नहीं सकती थी। सच कहो, पहले कभी तुमने इतना प्यार किया है? क्यों नहीं किया? मेरी अरेंज्ड मैरिज नहीं थी। तो मेरी कौन सी थी? पर पहले हम मिले जो नहीं थे। जब मिले नहीं थे तो ख्याली पुलाव पकाने से फायदा? जो हुआ नहीं, जिसका कुछ अस्तित्व नहीं, जो हो नहीं सकता, उसे लेकर वाद विवाद से लाभ? लाभ तो नहीं है। ऐसी बातें सुनने से लगता है मैं अपने पति के साथ विश्वासघात कर रही हूं। अब कौन रद्दी कहानीकार की तरह बोल रहा है? खैर ठीक है, हमें वापस जाना है अपने अपने घर, अपने अपने परिवारों के पास। चलो कॉफ़ी ख़त्म करो, मेकअप के लिए अंदर चले। जिम मनोयोग से कॉफ़ी पीने लगा। कुछ देर मौन बना रहा। फिर मधुर ने कहा, तुमने कुछ कहा? नहीं, भीतर चलो। चलो, मधुर ने सुस्ती से कहा और उठने लगी। जिम ने हाथ आगे बढ़ा दिया। उसका हाथ थामकर उसे उठाने लगा। सहसा उसने कहा, वाकई हमें मिलना जुलना बंद कर देना चाहिए। अगर मिलते रहे तो एक दिन मैं तुम्हें प्यार कर बैठूंगा। और तुम भी जानोगी प्यार किसे कहते हैं। वह हम दोनों के, वह हम दोनों के जीवन का पूर्व क्षण होगा। नहीं, मधुर ने कहा और हाथ छुड़ाकर जल्दी से उठ खड़ी हुई। उसका रोम रोम सिहर उठा था, मुंह पर रक्त दौड़ गया था। वह चाहती थी जिम बोलता जाए, पर उसने और कुछ नहीं कहा। दोनों अंदर चले गए। नाटक समाप्त होने पर जिम ने कहा, गुड नाइट। नहीं सुनो, मधुर ने कहा, मुझे घर छोड़ दो, मेरे पति बाहर गए हैं, मुझे लेने नहीं आएंगे। दोनों गाड़ी में बैठ गए। गाड़ी आगे बढ़ने लगी। भीतर बिल्कुल चुप्पी थी। नाटक समाप्त हो गया था। जिम चुपचाप गाड़ी चला रहा था। मधुर देख रही थी, अभी गाड़ी सुनसान पथ से जा रही है। फिर बाजार आ जाएगा, फिर उसका घर। वह गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर उतर जाएगी। गुड नाइट गुड बाय समाप्त। उसने जिम की तरफ देखा। वह सड़क की तरफ देख रहा था। सुनसान पथ पर एक गति से गाड़ी बिना हिचकोले खाए चली जा रही थी। नाटक समाप्त हो गया है। कल से उनके पास मिलने का कोई कारण नहीं बचेगा। गुड नाइट गुड बाय समाप्त। जिम, उसने पुकार कर कहा, जैसे वह उसके बराबर में ना होकर कहीं दूर हो। हाँ, गाड़ी रोक दो। गाड़ी रुक गई। आज के बाद तुम मुझे नहीं मिलोगे? नहीं। कभी कभी क्लब में या कहीं और? नहीं, मैं तुमसे अजनबी की तरह नहीं मिल सकता। जिम ने अब उसकी तरफ देखा। जिम, जिम जाने से पहले मैं तुम्हें प्यार करती हूँ। उसने छलांग लगा दी। जानता हूँ, जिम ने कोमल स्वर में कहा। ओह जिम, मैं यह नहीं सह सकूंगी। जिम जाने से पहले एक बार। मधुर ने उसका हाथ पकड़कर अपने होठ उसकी हथेली पर रख दिए। नहीं, जिम ने स्नेह से उसके बाल सहलाते हुए कहा। ऐसे नहीं मधुर, मैं तुम्हारा एक चुम्बन नहीं लेना चाहता। चाहता हूं मैं जब चाहूं, जहां चाहूं तुम्हारा चुम्बन ले सकूं, पर हमारे साथ एक भीड़ है, हम अकेले नहीं हो सकते। मधुर ने सिर उठाया तो उसकी आंखों में एक आंसू आ गया। वह पोंछने के लिए हाथ उठा रही थी कि जिम ने अपने होठों से आंसू उठा लिया और धीरे से उसके होठों पर रख दिया। नमकीन सा स्वाद महसूस हुआ कि होठ हट गए। उसे लगा एक बवंडर उठा था जो बहुत कुछ तहस नहस कर गया। बस एक फूल फुनगी पर आधा लटका रह गया था जो तूफान के चले जाने पर उसके होठों पर आ गिरा। आश्चर्य, उसे अनिश्चित सा ख्याल आया। वह तो प्रथम चुम्बन के समान है। उसने आंखें बंद कर ली। गाड़ी फिर चल दी। बत्तियों की जगमगाहट से चौंक कर उसने आंखें खोली। वे बाजार से गुजर रहे थे। गाड़ी रोक दो, उसने धीमे स्वर में कहा। बेबी के लिए खांसी की दवा लेनी है।
अभी आप सुन रहे थे मृदुला गर्ग जी की लिखी कहानी अगर यूं होता। उम्मीद करती हूँ कहानी पसंद आई होगी। मिलती हूँ किसी और नई कहानी के साथ, तब तक के लिए मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।